तो अभी हम इस Galaxy Z Flip 5 का एक camera review करने वाले हैं मैं direct जो भी आप आवाज सुन रहे हो, direct phone से record हो रहा है इसका जो वीडियो है, सब कुछ phone से ही मैं record करके लिखाने वाला हूँ कि इस phone में ultimately क्या मिलता है camera में recording कैसी होती है अभी outdoors में माइक कैसा काम करेगा अगर vlogging के लिए आप सुन करने वाले हो क्योंकि ये flip phone है तो लोग इसको stand कि तर रख करकी जरूर यूज करते हैं तो अभी इसका outdoors में अगर vlogging करने वाले हो तो इसका quality कैसा होगा उसका भी सब आपको पता लगेगा अभी ये front camera में मैं आपको app से सुरू करता हूँ कि आपको front में क्या app में मिलता है उससारी आपको बताता हूँ तो ये front camera की recording देख रहे हो आप मैं full HD के 30 fps का record कर रहा हूँ हमारे Z Flip 6 से quality काफी सही सी है और मैं outdoor में हूँ आवाज वेगर आपको कैसा मिला है पीछे का dynamic range वेगर है कैसा है वो देख सकते हो थोड़ा सा flush out होता है 10 megapixel का camera है फिर भी काफी सही है maintain कर रहा है ये दूप चाहों को complex जो shot होता है उसको quality तो काफी सही है आवाज कैसा है मैं चल लहा हूँ तो vibration मतलब उसके वाज से जो इस्टेबलाइजस ने वो कैसा है आप देख सकते हो मुझे बैतर लग रहा है काफी जो भी छोटे स्मार्फोन ते बट इतना हाई रेंज पिजा करके ये quality लेने के लिए इतना ज्यादा पैसा देना पड़े ये चीज़ सही नहीं है अब फड़ा ज्यादा आपको इस्मूद दिखाई देगा जो भी चीज़े है आज पास में चल ला हूँ फड़ा ज्यादा इस्मूद दि काफी सही quality आ रही है मतलब अगर obstacles आ रहे हैं तो कैसा दिख रही है काफी सही से record कर रहा है चार-चार माइक दी हुए है तो इसमें आपको voice देखना पड़ेगा मुझे कि voice सच में कैसा record हो रहा है 4 माइक दी है दो नीचे दो ऊपर तो quality सही हो सकती है अब ये जो recording देख रह recording है 30 में नहीं दिखा रहा हूं 4K में 60 पे जाओ ज्यादा अच्छा है जब 4K record कर ही रहे हो तो अभी इसमें मुझे लग रहा है कि background पे थोड़ा ज्यादा ये focus कर रहा है overall काफी सही है vlogging वेगर अगर आप करने का सोच रहे हो तो इस phone से कर सकते हो मुझे लगता है कि मैं थो अगरा कम कर रहा है शायद overall quality काफी सही है तो यह जो वीडियो देख रहे हो आप यह हमारे galaxy z flip 6 का full HD पे 30 fps का recording हो रहे हैं हम लोग चल भी रहे हैं तो आप इस्टेबलाइशन देख सकते हो यह ultra wide lens अभी selected है आप जो greenery वेगर आप देख रहे हो कलर काफी हद तक सेम है real है अभी 1x पे मैं switch कर रहा हूं 1x जो इसको में लेंस पचास में पीक्सल का इस पर कुछ ज्यादा clear और बढ़ियां आता है मतलब वीडियो ग्राफी में सैमसंग ने काफी improve किया हुआ है अभी जो colors आपको दिखाई दे रहे हैं या जो आवाज आ रही है outdoors मैं मतलब मैं शूट कर रहा हूं sun की light बहुत ज़्यादा तेज है quality मतलब colors production आपको लगबग लगबग same दिखाई देगा हमारे s24 ultra में जो reproduction है न color का वो काफी सही है वैसा आपको इसमें भी है मैं अगर उसको 10 में से 9 दूंगा तो इसको मैं 10 में से 8 तो दे सकता हूं अभी जो यह recording देख रहा हूं यह 60 fps पर recording हो रही है हम लोग चल भी रहे हैं और आपको मैं दिखाता हूं हमारी गौ माधा पास से कैसी दिखाई दिती है color वेगर काफी ज्याद आउट डोर्स में काफी ज्यादा light है बहुत ज्यादा exposure है यहां पर यह maintain कर रहा है अब डाइनमीक रेंज देख सकते हो डाइनमीक रेंज काफी आसमान वेगर है जितना दिख रहा है सब कुछ clear है आसमान अभी बहुत जादा बादल तो नहीं है बट इसमें अभी काफी clear दिख रहा है अगर मैं जूम करूं यहां पर इस कैमरा में जो की जूम इसमें है नहीं 2x का ऑप्टिकल जूम बस मिलता है और मैं अभी 2x से ज्यादा जूम कर रहा हूं 3x मैं 10x तक जूम कर रहा हूं तो यह recording जो आप देख रहे हो 4K पर 30fps की recording हो रही है हम बाइक पर चल हैं आवाज आपको समझ में आएगा कि आउटओर्स नॉइस कैंसलेशन वेगरा कैसा है और धूप है लाइट वेगरा काफी ज्यादा है इसमें स्ट्रेट दूप है स्ट्रॉंग दूप है तो उसमें मेंटेन कर रहा एक्सपोजर को काफी सही तरीके से आवाज भी कैसा है और इस्टेबिलाइजेशन कैसा है हम लोग बाइक से चल ले हैं तो उस पर फोन काफी ज्यादा मूव हो रहा है वाइबरेट कर रहा है बट अभी इस्टेबिलाइजेशन काफी सही है आ उसमें मीजओ देजिए से घ्षान सरे बाइबरेश से उष्डिया से प्लग्या जिने मुड़कित कर दो हैं उसमारेजेशन का इस ज्हार ओिस्वान सरे प्रेटेजबिलाइजब स्वारारра झाल झाल झाल